बूढ़े पिता और पत्नी। बहुत पुराने समय की बात है। एक बार बोधिसत्व ने काशी राज्य के एक गांव में एक किसान के घर जन्म लिया। उनके माता पिता ने नाम रखा कमल। कमल बड़े लाड़ प्यार में पलने लगा। बचपन से ही उसकी बुद्धि तीक्ष्ण थी। अपनी अवस्था के बालकों से वह अधिक ज्ञानी और विचारवान था। माता पिता का उस पर बड़ा स्नेह था, लेकिन दादा का तो वह मानो प्राण था। दादा बहुत ही बूढ़े थे। वे घर का कोई काम नहीं कर सकते थे। उल्टे घर के सभी लोगों को उनकी सेवा टहल में रहना पड़ता। यह बात कमल की माँ को बहुत अखरती थी। एक दिन कमल की माँ ने अपने पति से कहा, मैं तो तुम्हारे पिता की सेवा करते करते खुद ही स्वर्ग सिधार जाऊंगी। सारा दिन उसी की टहल करते रहो। लगता है घर में और काम ही नहीं है। आखिर यह कब तक चलता रहेगा? जब तक उनकी आयु है तब तक उनकी सेवा करना हमारा धर्म बनता है। आखिर मौत के पहले किसी का गला घोटकर तो नहीं मार सकते। किसान ने थोड़ी तेज आवाज़ में कहा, मार डालने में भी क्या बुराई है? जिंदा रहने में ना उसे सुख है ना हमें। तिल तिल कर मरने से तो अच्छा है एक बार मौत आ जाए। किसान से कहीं अधिक पत्नी की आवाज़ तेज थी। किसान को पहले पत्नी की बात बहुत बुरी लगती थी। उसे लगता था कि पिता को दुख देना महापाप है, लेकिन धीरे धीरे पत्नी के दबाव में आकर उसकी बातों से वह भी सहमत हो गया। अंत में वह भी सोचने लगा कि पिता को मार देने में कोई पाप नहीं है, बल्कि वे बुढ़ापे की शारीरिक पीड़ा से मुक्त हो जाएंगे। इसके लिए उसने एक योजना भी बना ली। एक दिन किसान ने अपने पिता से कहा, बापूजी, खेत में एक कुआं खोदने के लिए पड़ोसी गांव के महाजन से कर्ज ले रहा हूँ। महाजन कहता है कि इसके लिए आपके हस्ताक्षर भी आवश्यकता है, इसलिए मेरे साथ गाड़ी पर कृपा करके चलिए। उसका पिता बेटे की बात सच मानकर उसके साथ चल पड़ा। कमल भी जिद करके अपने दादा के पास बैठ गया। रास्ते में एक जंगल था। किसान ने जंगल के बीचों बीच गाड़ी रोक दी। वह एक फावड़ा लेकर उतर पड़ा और पिता पुत्र दोनों से बोला, तुम दोनों गाड़ी में ही ठहरो, मैं अभी आता हूँ। इतना कहकर किसान जंगल में एक ओर चला गया। पिता के जाने के बाद कमल भी एक फावड़ा लेकर उतर पड़ा। दादाजी, तुम यहीं रहो, मैं अभी आता हूँ। यह कहकर कमल भी उसी ओर चल पड़ा। थोड़ी दूर पर कमल का पिता एक झाड़ी के पास गड्ढा खोद रहा था। उसी झाड़ी के दूसरी ओर कमल भी एक गड्ढा खोदने लग गया। थोड़ी देर में कुछ आहट पाकर किसान रुक गया। जिधर से आहट आ रही थी उधर जाकर उसने देखा, अरे कमल, तुम यहाँ गड्ढा क्यों खोद रहे हो? अपने बेटे को वहाँ देखकर उसने अपने दांतों तले उंगली दबा ली।
जिस काम के लिए आप खोद रहे हैं, मैं भी उसी काम के लिए यह गड्ढा खोद रहा हूँ। कमल के इस उत्तर ने पिता को जैसे झकझोर दिया। पिता ने साहस करके बेटे से पूछा, क्या तुम्हें मालूम है कि मैं क्यों यह गड्ढा खोद रहा हूँ? मुझे मालूम तो नहीं है, लेकिन किसी कार्य के लिए ही ऐसा कर रहे होंगे। आपका अनुसरण करने में क्या कोई दोष है? कमल के भोलेपन ने उसके हृदय को छू दिया। वह अपने बेटे से कुछ छिपा ना सका। उसने कहा, मैं अपने पिता को दफनाने के लिए यह गड्ढा खोद रहा हूँ। उनके मरने पर उनके अंतिम संस्कार की जिम्मेदारी मुझ पर है, क्योंकि मैं उनका पुत्र हूँ। लेकिन दादा तो अभी जीवित है। कमल ने जैसे पिता का षड्यंत्र ताड़ लिया हो। क्षणभंगुर जीवन का क्या भरोसा, वे किसी समय अपनी दम तोड़ सकते हैं। वे बहुत वृद्ध भी हो चुके हैं। पिता ने पुत्र को समझाने की कोशिश की, जीवन तो किसी का भी शाश्वत नहीं है, इसलिए मैं भी अपने पिता के लिए यह कब्र खोद रहा हूँ, क्योंकि पुत्र होने के नाते उन्हें दफनाने की जिम्मेदारी मेरी है। कमल उसी भोलेपन में यह सब भी कह गया। उसके पिता को लगा जैसे वह आसमान से धम से नीचे गिर गया हो। बेटे ने जैसे उसकी आंख की पट्टी खोल दी। उसे अब समझ में आया कि वह कितना नीच कर्म करने जा रहा था। लज्जा से वह गड़ गया। किसान अपने पिता और पुत्र के साथ घर लौट आया। किसान की पत्नी उस दिन बहुत प्रसन्न थी और विशेष भोजन तथा मिष्टान्न बनाकर अपने पिता की प्रतीक्षा कर रही थी। लेकिन गाड़ी में ससुर को देखकर उसकी सारी प्रसन्नता निराश में बदल गई। किसान ने अपनी पत्नी को कमल के गाड़ी के साथ जाने तथा अपने पिता के लिए गड्ढा खोदने का सारा समाचार सुना दिया। उसकी पत्नी को काटो तो खून नहीं। वह अपने बेटे की हरकत पर सिर पीटती हुई बोली, हाय भगवान, कैसा युग आ गया। हम बेटे को कितना लाड़ प्यार से पालते हैं, लेकिन वह अपने जीवित पिता के लिए ही कब्र खोदता है। ऐसे बेटे का तो मुंह देखना भी पाप है। लेकिन मैं भी तो वही काम करने जा रहा था। क्या उन्होंने मुझे बचपन में लाड़ प्यार से नहीं पाला? किसान ने पत्नी की ओर एक विशेष प्रयोजन से देखा। उसके बाद पत्नी ने किसान को अपने बूढ़े ससुर के प्रति कोई शिकायत नहीं की।